हेलो फ्रेंड, मैं राहुल साव। आज मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लाया हूँ जो भारत के पड़ोसी देश से संबंधित है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको हम एक मानचित्र से समझेंगे। ठीक है, तो ये जो देख रहे हैं ये ये भारत का स्थलीय सीमा है। ठीक है, और ये भारत का जलीय सीमा है। ठीक है, तो स्थलीय सीमा से लगे भारत के कुल सात पड़ोसी देश हैं। ठीक है, और दो पड़ोसी देश जलीय सीमा से लगे हुए हैं। तो इस तरह से भारत के कुल नौ पड़ोसी देश हैं। ठीक है, तो अब हम लोग देखेंगे इसके पूरब में कौन कौन से पड़ोसी देश हैं। भारत के जो पूरब में है दो पड़ोसी देश म्यांमार है और एक बांग्लादेश है जो यहाँ पर है। ठीक है, अब हम लोग पश्चिम की तरफ देखते हैं तो पश्चिम की तरफ भी दो पड़ोसी देश हैं, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। ठीक है, उत्तर के तरफ तो उत्तर के तरफ तीन देश हैं, चाइना, नेपाल और भूटान। तो इस तरह से सात पड़ोसी देश हमारे स्थलीय सीमा से लगे हुए हैं। ठीक है, दो पड़ोसी देश जो जलीय सीमा से लगे हुए हैं वह श्रीलंका और मालदीव, यहाँ पर मालदीव है। ठीक है, ये हिंद महासागर में है। ठीक है, तो इस तरह से नौ पड़ोसी देश हमारे टोटल है। ठीक है, और अब हम लोग देखेंगे इसके अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं की लंबाई। ठीक है, और इससे आने वाले राज्यों से राज्य, ठीक है, कौन कौन से इसके राज्य की सीमा इसमें लगती है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं ये जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, ठीक है, ये स्थलीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, इसकी कुल लंबाई पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है लगभग। ठीक है, और ये जो जलीय सीमा है इसकी लंबाई लगभग तीन हजार दो सौ तैंतीस किलोमीटर है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग देखते हैं पाकिस्तान के साथ लगे अंतर्राष्ट्रीय सीमा। ठीक है, तो ये जो सीमा देख रहे हैं ये पाकिस्तान के साथ लगी भारत का अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। ठीक है, और इसकी कुल लंबाई तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर है। ठीक है, और ये जो सीमा है इसका नाम है रेड क्लिफ। ये जो रेड क्लिफ रेखा ही भारत और पाकिस्तान को अलग करती है। ठीक है, इसका निर्धारण 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सर रेडक्लिफ के द्वारा किया गया था। ठीक है, तो अब हम देखते हैं पाकिस्तान से लगे हमारे भारत के राज्य कौन-कौन से हैं। तो पहला है गुजरात, दूसरा राजस्थान, तीसरा पंजाब और ये चौथा जम्मू कश्मीर। ये चार राज्य पाकिस्तान से लगे हुए हैं। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं, तो अब हम लोग देखेंगे चाइना का अंतर्राष्ट्रीय सीमा। ठीक है, तो चाइना का ये जो देख रहे हैं ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा ये चाइना से लगी हुई है। ठीक है, ये यहाँ तक चाइना से लगी हुई है। तो इस रेखा का नाम है मैकमोहन रेखा। ठीक है, इसका निर्धारण 1914 में किया गया था। ठीक है, इसकी कुल लंबाई तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर है लगभग। ठीक है, और इससे सटे पाँच राज्य जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, यहाँ है सिक्किम और ये अरुणाचल प्रदेश। ये पाँच राज्य जो है चाइना के सीमा से लगे हुए हैं। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं बांग्लादेश के अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ। ठीक है, जो ये बांग्लादेश की अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ हैं, इसकी कुल लंबाई, इसकी जो कुल लंबाई है वो चार हज़ार संतानवे किलोमीटर है लगभग। ठीक है, और इससे सटे पाँच राज्य पश्चिम बंगाल, मेघालय, असम, त्रिपुरा और मिजोरम है। ठीक है, हम लोग देखते हैं म्यांमार। ठीक है, ये जो म्यांमार है इसकी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा की कुल लंबाई है, ठीक है, लगभग एक हज़ार छः सौ तियालीस किलोमीटर है। और इससे सटे चार राज्य मिजोरम, मणिपुर, ठीक है, नागालैंड और ये अरुणाचल प्रदेश, ये चार राज्य म्यांमार से लगे हुए हैं। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं नेपाल के अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ। ठीक है, ये जो सीमा देख रहे हैं यह नेपाल की अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ हैं। इसकी कुल लंबाई एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर है लगभग। ठीक है, और इससे सटे पाँच राज्य हैं उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, ये वेस्ट बंगाल देख रहे हैं यहाँ सटा हुआ है, और सिक्किम। ठीक है, ये जो पाँच राज्य है ये नेपाल से लगे हुए हैं। ठीक है, उसके बाद ये, ये जो देख रहे हैं भूटान, भूटान की अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ जो भारत के साथ लगी है ये छः हज़ार नौ छः छः सौ निन्यानवे किलोमीटर है लगभग। ठीक है, छः सौ निन्यानवे किलोमीटर है। और इससे पाँच लगे, पाँच राज्य जो सटे हैं वो है सिक्किम, फिर ये यहाँ से वेस्ट बंगाल, ठीक है, फिर यहाँ से असम और ये अरुणाचल प्रदेश। ये चार राज्य भूटान से की अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ से लगी हुई है। ठीक है, अब हम देखते हैं अफगानिस्तान, ठीक है, ये अफगानिस्तान, ठीक है, यहाँ छोटा सा एक सीमा भारत के साथ सटती है। इसकी कुल लंबाई 106 किलोमीटर है, ठीक है। तो अब हम लोग सबसे पहले चाइना का बात करते हैं। पर पड़ोसी देश चाइना के जो राजधानी है वो है बीजिंग। यहाँ की मुद्रा युआन है और यहाँ का संसद का नाम है नेशनल पीपुल्स कांग्रेस और यहाँ की बोली जाने वाली प्रमुख भाषा चीनी है, ठीक है। नेक्स्ट है मालदीव। मालदीव की जो राजधानी है वो है मार्ले। यहाँ की मुद्रा का नाम है मालदीवियन रूपी और यहाँ का संसद का नाम है मजलिस और यहाँ पर बोली जाने वाली प्रमुख भाषा दिहेवी है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं श्रीलंका। श्रीलंका की राजधानी कोलंबो है और यहाँ का मुद्रा का नाम है श्रीलंकाई रुपया और यहाँ के संसद का नाम है पार्लियामेंट और यहाँ पर जो सबसे अधिक भाषा बोली जाती है वो है सिंहली और तमिल। नेक्स्ट देखते हैं म्यांमार। म्यांमार की राजधानी ने पी ताब है, ठीक है, और यहाँ की जो मुद्रा चलती है वो है क्यात। यहाँ के संसद का नाम है पियूथी हटाओ हुताओ, ठीक है, और यहाँ पे बोले जाने वाली प्रमुख भाषा बर्मीज है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं भूटान। भूटान की राजधानी थिम्पू है और यहाँ का मुद्रा का नाम है गुलटम और यहाँ के संसद का नाम है पार्लियामेंट और यहाँ पर सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा है जोखा। नेक्स्ट देखते हैं अफगानिस्तान। अफगानिस्तान की जो राजधानी है वो काबुल है और यहाँ की मुद्रा का है नाम अफगान और यहाँ के संसद का नाम है सोरा और यहाँ के प्रमुख भाषा है पश्तो दारी। नेक्स्ट देखते हैं नेपाल। नेपाल के राजधानी का नाम है काठमांडू। यहाँ के मुद्रा का नाम है नेपाली रुपया और यहाँ का संसद का नाम है राष्ट्रीय पंचायत और यहाँ के प्रमुख बोले जाने वाली भाषा नेपाली है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं पाकिस्तान। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद। यहाँ की मुद्रा का नाम है पाकिस्तानी रुपया और यहाँ के संसद का नाम है नेशनल असेंबली और यहाँ की जो प्रमुख भाषा है जो बोली जाती है वो है उर्दू। नेक्स्ट देखते हैं बांग्लादेश। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। यहाँ के मुद्रा का नाम है टका और यहाँ के संसद का नाम है जातीय संसद और यहाँ की जो प्रमुख भाषा है वो है बंगाली, ओके।